लेकिन अभी लगता है कि यह ऐसा थोड़ा सा इसकी यह थिक्नेस बढ़ानी थी तो आप क्या करोगे इसकी प्रपर्टी आपको इधर मिलेगी बिद्ध आपको बढ़ाना है कम जादा करना आप मिडल माउस लट राइट करोगे उसको इसको से यहां पर आइसे बटन से बाहर आजाई यह सब मिल जाएंगे अपको फिर आप चलते हो आप अपने टॉरस पे और फिर वोलतो हमें इसी काम करना है अब यह तो पूरा खाली ह आप F button keyboard का press करोगे FFR focus तो यह आपके object को बिल्कुर center पर ले आएगा ताकि आपको इसको देखने में कोई problem नहीं होगी तो आप इसकी property में काम करना है तो जैसे इसको click करेंगे यहां देखिए control एक इसकी property लिए और अब यहां लिख्या रहा है poly, torus, पहले कहा लिख्या रहा इसका मिलेगा यह इतना और एक मिलेगा इस center से पूरा last तक ठीक है यह देखिए एक radius यह है बिल्कुल पूरा वाला center से last तक छोटा बड़ा कर सकते हैं एक radius section radius वो होता है यहां से यहां तक इसकी thickness maintain करने के लिए तो आप इसकी thickness भी इससे कम ज्यादा कर सकते हो यह option आपके यहां से property से आप change कर सकते हो कौन पर काम करना है कौन पर काम करना है फिर से f press कर देंगे और आप आ जाओगे poly कौन पर इसकी property में जाएंगे तो देखिए आपको इसकी property की according मिलेगा radius यह नीचे का बेस चोटा बड़ा करना है यह देखिए बेस चोटा बड़ा हो गया उपर की यह height है यह adjust करनी तो height पर आ जाएंगे जैसी आपको चाहिए